नमस्कार दोस्तों, StudyIQ में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। 4 अगस्त को Beirut में जो धमाका हुआ उसके बाद लेबनान के लिए अब एक नई समस्या आ चुकी है और यहाँ पर क्योंकि जनता का गुस्सा बहुत ही बढ़ चुका था, लेबनान की सरकार ने यहाँ पे इस्तीफा दे दिया है। सरकार से कहने का मतलब जो उनके प्राइम मिनिस्टर हैं और उसके साथ में जो उनके मंत्रिमंडल हैं यानी कि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स हैं, उन्होंने यहाँ पर अपना इस्तीफा सौंप दिया है। यहाँ पर हम जानेंगे क्या वजह रही उन्होंने यहाँ पे अपना इस्तीफा दिया और अब जो लेबनान में बेसिकली सिचुएशन चल रही है वो किस तरीके से लेबनान के लिए और भी ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक हो सकती है। आइए स्टार्ट करते हैं मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं मेरे टेलीग्राम चैनल जिसका नाम है अनिरुद्ध सर। इसके अलावा सोशल मीडिया पर भी आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं, इंस्टाग्राम और ट्विटर के ऊपर। StudyIQ की साल की पहली सेल शुरू हो चुकी है और ये वाली सेल इंडिपेंडेंस डे के अवसर पर लगाई गई है। इसके तहत हम सभी कोर्सेज के ऊपर आपको 5% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट ऑफर कर रहे हैं। जल्दी से जाइए गूगल प्ले स्टोर पर ऐप को डाउनलोड कीजिए और इस पर्टिकुलर डिस्काउंट का फायदा उठाइए। ये सभी के सभी स्मार्ट कोर्स के ऊपर लागू हो सकता है। All right, so as you remember, 4 अगस्त को यहाँ पर 4 अगस्त 2020 को अमोनियम नाइट्रेट की वजह से, जो कि वहाँ पे Beirut के पोस्ट पे, बे-, Beirut के बंदरगाह के ऊपर काफ़ी लंबे समय से पड़ा हुआ था, जिसकी वजह से यहाँ पे धमाका हुआ, जो कि अनसेफली स्टोर्ड था, 2750 टन का जो अमोनियम नाइट्रेट था, जिसकी वजह से ये धमाका हुआ था। ये जो धमाका हुआ इसकी वजह से अभी भी जो जांच है वो चल रही है कि बेसिकली कितने सारे लोग यहाँ पे इसकी वजह से मरे, कितने सारे लोग यहाँ पे इसकी वजह से मिसिंग हैं। डेथ टोल पिछले हफ्ते से अगर आप देखें 4 अगस्त से लेकर आज की डेट तक 11 अगस्त तक ऑलरेडी 110 से बढ़कर के 220 हो चुका है, जिसमें से कई सारे लोग ऐसे हैं जो काफ़ी सारे लोग मिसिंग भी हैं। ठीक है, many foreign workers and lorry drivers were among the missing. कई सारे लोग, इनफैक्ट इंडिया के भी कुछ लोग थे वहाँ पर जो कि मिसिंग हैं, और कई सारे जर्नलिस्ट, कई सारे डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज़ के जर्नलिस्ट जो कि वहाँ पे काम करते थे वो भी यहाँ पे मिसिंग हैं इस पर्टिकुलर ब्लास्ट के बाद। अगर हम बात करें एग्जैक्टली कितने रेडियस तक ये फैला, इसको दिखाने के लिए यहाँ पर कैलटेक, कैलिफोर्निया टेक्नोलॉजी का जो इंस्टीट्यूट है, इसकी एक अर्थ ऑब्जर्वेटरी है जिसने ये मैप को रिलीज़ किया है। ये काफ़ी अच्छे से बताता है बेसिकली अगर ये साइट ऑफ एक्सप्लोजन है तो इसके आसपास कितने रेडियस में बेसिकली हमें इसका इम्पैक्ट देखने को मिला है। जो यहाँ पर डार्क रेड में दिखाया गया है ये वाला एरिया यहाँ पर दिखाया गया है कि बहुत ज़्यादा एक्सप्लोजन का इम्पैक्ट रहा है। उसके बाद जो रेड कलर के स्पॉट्स हैं वहाँ पे थोड़ा कम, और जो येलो कलर के स्पॉट्स हैं वहाँ पे थोड़ा और भी कम। अगर हम वैसे बात करें तो कहा जा रहा है कि लगभग 2 लाख से भी ज़्यादा लोग यहाँ पे होमलेस हो चुके हैं, because उनके घर बेसिकली तबाह हो चुके हैं यहाँ पर। और स्पेशली ऐसे लोग जिनके घरों में विंडोज़ या फिर डोर्स नहीं थे, उनके ऊपर इसका प्रभाव सबसे ज़्यादा पड़ा है। अगर हम एक रैंडम एस्टिमेट की बात करें, रफ एस्टिमेट की बात करें, तो कम से कम 10 किलोमीटर तक का जो रेडियस है वहाँ पर आपको इसका इम्पैक्ट देखने को मिला है। अगर हम आंकड़ों के हिसाब से बात करें तो इकोनॉमिकली कहा जा रहा है इस धमाके की वजह से लेबनान की इकोनॉमी को 3 बिलियन का नुकसान देखना पड़ सकता है। और अगर हम केवल ये जो थ्री बिलियन है ये केवल डायरेक्ट लॉस की बात करते हैं। अगर हम इनडायरेक्ट लॉसेस को भी साथ में जोड़ दें तो लगभग कहा जा रहा है पंद्रह बिलियन का नुकसान लेबनान को देखना पड़ सकता है। इसी बीच बेसिकली क्या हो रहा है कि वहाँ पर जनता का गुस्सा काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका है और जनता ने यहाँ पर जवाबदेही मांगी है कि क्या वजह रही इस धमाके के पीछे, क्यों यहाँ पर गवर्नमेंट ने इसको सीरियसली नहीं लिया है। सो बेसिकली काफ़ी सारे लोग स्ट्रीट्स पर आ चुके हैं और यहाँ पर ये आरोप लगा रहे हैं सरकार के ऊपर कि आप यहाँ पे करप्शन के, के लिए जो है जवाबदेह हैं और नेग्लिजेंस के लिए भी आप यहाँ पे जवाबदेह हैं। यही नहीं, यहाँ पे जो प्रोटेस्टर्स, जो प्रदर्शनकर्ता स्ट्रीट्स पर उतर कर आ रहे हैं, इनकी भिड़ंत भी हो रही है पुलिस के साथ और ये काफ़ी लंबे टाइम से चलती आ रही है। आप देख सकते हैं चार अगस्त को बेसिकली जब ये धमाका हुआ उसके बाद लगभग सेवन्थ या एट्थ अगस्त के बाद से क्लैशेस शुरू हो चुके हैं। इसके कुछ दृश्य मैं आपके सामने शो करना चाहता हूं। सबसे पहला ये वाला दृश्य है, protesters are angry about the corruption because यहाँ पर इनको बेसिकली जवाब चाहिए कि क्या वजह रही इस धमाके के पीछे। और यहाँ पे एक प्रदर्शनकर्ता आप देख सकते हैं यहाँ पे फायर क्रैकर्स का इस्तेमाल कर रहे हैं। ये सोमवार की पिक्चर है। इसके बाद लेबनान की सरकार ने रायट पुलिस का इस्तेमाल किया, इवन यहाँ पे टीयर गैस का इस्तेमाल किया गया है राइटर्स को चुप करवाने के लिए। उसके बाद आप देख सकते हैं किस तरीके से इवन दो कोरोना वायरस चल रहा है उसके बावजूद यहाँ पे प्रोटेस्टर्स बेसिकली पीछे नहीं हट रहे हैं। खैर, इसके बाद जो बड़ी डेवलपमेंट हुई ये मंडे नाइट की बात है। लेबनान की गवर्नमेंट ने यहाँ पर फैसला लिया कि हम यहाँ पे अपना इस्तीफा सौंप, सौंपने वाले हैं। इसकी बातचीत तो चल ही रही थी मंडे से पहले भी, लेकिन मंडे को फाइनली उन्होंने अनाउंस कर दिया था। तो लेबनान के जो प्राइम मिनिस्टर हैं इन्होंने अपना इस्तीफा सौंपा और इन्होंने एक टीवी एड्रेस में कहा, नेशनल टीवी एड्रेस में, जिनका नाम है Prime Minister Hassan Diab, कि हम यहाँ पे लेबनान की सरकार से इस्तीफा बेसिकली आपको देते हैं। जो एग्जैक्टली उनका स्टेटमेंट था, जो नेशनल टीवी पे उनका स्टेटमेंट था, उस स्टेटमेंट में उन्होंने क्या कहा, काफ़ी डीप और काफ़ी बड़ी बात कही है। उन्होंने कहा है कि हमारी जो सरकार है, it had gone to great lengths to lay out a road map to save the country, कि हमने पूरी कोशिश करी सो that हम बेसिकली इस कंट्री को बचा सकें। लेकिन इन्होंने साथ ही में कहा कि करप्शन लेबनान में इतनी बढ़ चुकी थी कि वो स्टेट से भी बड़ी हो चुकी थी। It had become bigger than the state itself. साथ ही में इन्होंने ये भी कहा, a very thick and thorny wall separates us from change, a wall fortified by a class that is resorting to all dirty methods in order to resist and preserve its gains. ये वाली लाइन काफ़ी इंटरेस्टिंग है। ये बोलते हैं कि एक बहुत ही मोटी और नुकीली दीवार हमारे बीच में खड़ी हो चुकी है जिसकी वजह से हम यहाँ पे बदलाव नहीं कर पा रहे हैं। और यहाँ पे कई सारी ऐसी क्लासेस हैं जो कि अपने गेन्स को प्रिजर्व करने के चक्कर में बेसिकली कंट्री को आगे बढ़ने नहीं दे रही हैं। सो ये काफ़ी बड़ी बड़ी लाइंस हैं जो कि कही गई हैं by the prime minister of Lebanon. यहाँ पर अगर हम देखें अब आगे जाके क्या होने वाला है, सो देखिए मैं आपको पहले बता दूं लेबनान में जो सरकार है वो किस तरीके से फॉलो होती है। लेबनान की type of government is unitary, parliamentary, confessionalist, constitutional republic. ठीक है, पहली चीज़ यूनिटरी। फॉर एग्जाम्पल आपको मालूम होगा भारत में सरकार क्वासी फेडरल है, करेक्ट। क्वासी फेडरल कहने का मतलब कि कुछ पावर्स केंद्र के पास हैं, कुछ पावर्स राज्यों के पास हैं, लेकिन लेबनान के केस में सभी के सभी पावर्स वो यहाँ पर एकीकृत हैं विद द सेंटर इटसेल्फ, कोई भी पावर राज्यों को नहीं दी गई है। दूसरे नंबर पर पार्लियामेंट्री, बिल्कुल सिमिलर टू इंडिया, जो रियल हेड है वो प्राइम मिनिस्टर है और जो नॉमिनल हेड है वो प्रेसिडेंट है। कन्फेशनलिस्ट, ये सबसे ज़्यादा यूनिक फीचर है, अगर हम कहें सबसे विशेष फीचर है लेबनान की सरकार का। कन्फेशनलिस्ट कहने का मतलब पावर जो है वो बटी हुई है बिटवीन टू ग्रुप्स, एक रिलीजियस हेड्स के बीच में और एक पॉलिटिकल हेड्स के बीच में। अब रिलीजन के बेसिस पे जितने भी वहाँ पे मेजर रिलीजन्स हैं उसके अनुसार कुछ रिलीजियस हेड्स चूज किए गए हैं और उन रिलीजियस हेड्स को थोड़ी-थोड़ी पावर दी गई है। एट द सेम टाइम जो पॉलिटिकल हेड्स हैं उनके पास तो पावर है ही है। एंड फाइनली कॉन्स्टिट्यूशनल रिपब्लिक कहने का मतलब कि वहाँ पर एक कॉन्स्टिट्यूशन है जो कि सुप्रीम है, जो कि सभी की सभी चीज़ों का देखरेख करता है। एंड रिपब्लिक कहने का मतलब कि वहाँ पे जो नॉमिनल हेड हैं यानी कि प्रेसिडेंट, वो इलेक्टेड हैं, वो कोई हेरिडिटरी पोस्ट वहाँ पर नहीं है। सो ये गवर्नमेंट वहाँ पे चलती है। इसी के चलते जो वहाँ के प्रेसिडेंट हैं माइकल आउन, उन्होंने यहाँ पर अनाउंस किया है कि ये वाली गवर्नमेंट यानी कि हसन डियाब की गवर्नमेंट जब तक एक नई सरकार नहीं आ जाती तब तक यही वाली गवर्नमेंट केयर टेकर गवर्नमेंट की तरह काम करेगी। और यहाँ पर केयर टेकर गवर्नमेंट की तरह जब काम कर रही है, हसन डियाब ने आश्वासन दिया है कि जब तक नई सरकार नहीं आती हम पूरी कोशिश करेंगे कि अपनी अकाउंटेबिलिटी को यहाँ पर सामने रख सकें। बट अब यहाँ पे प्रॉब्लम क्या है कि लेबनान के लिए प्रॉब्लम बेसिकली शुरू हुई है। अगर आप देखें कि सबसे पहली चीज़ तो लेबनान पार्लियामेंट को, लेबनान के पार्लियामेंट को यहाँ पर एक नए प्राइम मिनिस्टर को चूज़ करना होगा, राइट। और ये एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें बहुत ज़्यादा सेक्टेरियन पॉलिटिक्स होती है। सेक्टेरियन पॉलिटिक्स क्यों होती है? As I told you, Lebanon में कन्फेशनलिस्ट टाइप ऑफ गवर्नमेंट है। कुछ पॉलिटिकल हेड्स हैं और कुछ रिलीजियस हेड्स हैं। क्योंकि कुछ रिलीजियस हेड्स हैं तो अक्सर एक नया प्राइम मिनिस्टर चूज़ करना, यहाँ पे सहमति जनरेट करनी बहुत ही मुश्किल हो जाती है। एट द सेम टाइम इस आपको साथ में मिल रहे हैं प्रदर्शनकर्ता, जिसकी वजह से ये पूरा प्रोसेस और भी ज़्यादा डिफिकल्ट हो सकता है। सो, ये कहा जा रहा है it is unlikely to be a smooth और a quick process due to the country's complex political system. जो यहाँ पे पॉलिटिकल सिस्टम है इनका वो काफ़ी पेचीदा है, जिसकी वजह से ये ट्रांजिशन बहुत ज़्यादा टफ हो सकती है। अगर हम बात करें लेबनान की सिचुएशन ऑलरेडी थोड़ी ख़राब चल रही थी। बेसिकली सबसे पहले तो आपको मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, पावर शेयरिंग होती है between leaders representing the country's different religious groups. At the same time Lebanon basically अगर आप देखें 1975 से 1990 तक सिविल वॉर से लड़ता रहा, और जब सिविल वॉर से वो बाहर निकला 1990 के बाद, तो बेसिकली कई सारे वॉरलॉर्ड्स जो कि यहाँ पे पॉलिटिक्स में आ चुके थे, जिसकी वजह से वो कई सारे पॉलिटिकल, इकोनॉमिक और सोशल सेक्टर्स को कंट्रोल करते हैं। अगेन यहाँ पर पावर को, सत्ता को हड़पने के लिए एक फिर से जंग शुरू हो सकती है, which can, which will not bode well for the country, ठीक है। और उसके बाद मेनी प्रोटेस्टर्स बेसिकली यहाँ पे ये कहते हैं कि ये जो कंट्री की करप्शन है इसकी वजह से भी हम कंट्री का जो पॉलिटिकल ट्रांजिशन है वो होना इतना आसान नहीं होगा। यहाँ पर अगर आपको बताऊँ कि बेसिकली जो गवर्नमेंट का जो बैकग्राउंड है गवर्नमेंट के रेजिग्नेशन में। सो, सिर्फ यही नहीं, अगर आप देखें ये जो नई गवर्नमेंट है Prime Minister Hassan Diab की गवर्नमेंट 2019 में ये गवर्नमेंट लेट 2019 में आई थी और जब ये लेट 2019 में आई थी उसके बाद भी इसके खिलाफ प्रोटेस्ट चल रहे थे, लेकिन कोरोना वायरस की वजह से यहाँ पे प्रोटेस्ट कुछ टाइम के लिए थम चुके थे। अब इनको रोकना बहुत ही मुश्किल है और यहाँ पर प्रोटेस्ट अभी भी जो है कंटिन्यू हो चुके हैं। अब जो है उनके पास नया कारण आ चुका है। अगर हम बात करें प्रॉब्लम्स यहाँ पे ख़त्म होती हैं या नहीं, तो जी नहीं, प्रॉब्लम्स यहाँ पे ख़त्म नहीं होती। Why? Because even after the government has resigned, Beirut में यहाँ पे लोगों ने, प्रदर्शनकर्ताओं ने अपना काम छोड़ा नहीं है, वो अभी भी यहाँ पे कंटिन्यू कर रहे हैं despite the government's resignation. So अगर हम बात करें पॉलिटिकल प्रॉब्लम्स की, तो पॉलिटिकल प्रॉब्लम्स तो आप मान सकते हैं कि एक तरीके से अभी शुरू हुई हैं। इसके अलावा इनके लिए सोशो इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स भी बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी हैं। Beirut का जो पोर्ट था बेसिकली वो इनका प्राइमरी पोर्ट था, जो भी यहाँ पे चीज़ें इंपोर्ट करते थे ये लोग बाहर से, वो Beirut के पोर्ट से ही होती थी। यहाँ पर जहाँ पे धमाका हुआ था उसी के साइड में बेसिकली एक ग्रेन्स का साइलो भी था, यानी कि अनाज का जो डब्बा था जिसके अंदर जो शिपमेंट थी वो बिल्कुल वहाँ पास में ही पड़ी हुई थी। अब ये अनाज की शिपमेंट कंप्लीट तरीके से तबाह हो चुकी है, जिसकी वजह से कहा जा रहा है कि आने वाले समय में Beirut को फूड शॉर्टेज भी सहनी पड़ सकती है। इसको लेके यूनाइटेड नेशंस ने भी कुछ आंकड़े सामने निकाले हैं। लेबनान ने कहा है कि यहाँ पर अगले आने वाले दो से ढाई हफ्ते के बीच बीच में बेसिकली आपकी जो 85% ऑफ द कंट्रीज ग्रेन है, ठीक है, ये ख़त्म हो सकती है। एंड यूएन ने इसी के चलते यहाँ पर इन्होंने प्रॉमिस किया है कि हम 50,000 टन्स ऑफ वीट आपको डिलीवर करेंगे to Beirut to stabilize the national supply and ensure there is no food shortage in the country with 17,500 tons arriving within two weeks. So यहाँ पे even though United Nations ने अपना हाथ बढ़ाया है, but as I told you problems basically Beirut के लिए अभी शुरू हुई हैं। सबसे पहले पॉलिटिकल प्रॉब्लम्स, उसके बाद एक सोशल प्रॉब्लम्स और ऑब्वियसली इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स तो काफ़ी लंबे समय से चलती आ ही रही हैं because of the corruption in the system. So we all basically are praying for Beirut कि जल्दी से जल्दी ये कंट्री जो है लेबनान जो है और Beirut के जो शहर है ये जल्दी से जल्दी नॉर्मल हो जाए और वहाँ के लोगों को ऐसी प्रॉब्लम्स का सामना ना करना पड़े। इसी नोट पे आपसे विदा लेना चाहूँगा। Thank you for listening, stay tuned and stay safe.